आपको बहुत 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 स्वागत हैं जन्यवाद जी जो यह बताइए कि आज जो हार हुई है उसको लेकर आप क्या कहना चाहते हैं यह तो जनता का फैसला है जनता ने जैसा जनता का मन था उसने वैसा फैसला दिया हम उसको स्विकार करते हैं और आगे के लिए हम तैयार होते हैं कि उन्निस में हम मजबूती से चुनाव लड़ें और उसी तरह की जीत हासिल करें जैसे कि हमने 2014 में जीती थी जैसे कि आपने कहा कि यह जंता का फैसला है इस पर आप किसी और कुछ मतलब की कुछ और कहना चाहेंगे कि इसका कारण क्या रहा जो आपकी हार हुई इस महां से गोरगपुर से कारण कुछ नहीं रहा कारण सिर्फ यह था कि समाजवादी और बस्पा का जो गटबंदन हुआ और उस गटबंदन को हम लोगों ने थोड़ा हल के लिया अगर थोड़ा सा हम लोग ज़रा और भी मजबुती से चुनाव लड़ते तो यह गटबंदन फेल हो जाता बिडाजी ची यह बताई कि आपको ऐसब नहीं लगता है कि अब जो भारत हैं वो दो बारत हो गये एक ग्रामेर और सहरी नाम के क्यूंकि गाओं की तरफ तो कोई भी Σब्वार्भ द्यान नहीं देती हैं और सहर की तरफ सारी सरकारी ध्यान देती हैं इसका क्या कारण है ने हमारी सरकार गाउं के तरफ बहुत ध्यान दे रही है कुटी रुद्योग लगा रही है जो नौजवान है उनको रोजगार के बारे में सोच रही है गाउं के विकास के बारे में इस तरफ हमारी सरकार एक साल में बहुत काम कर रही है सारे सडकों से जोड़ा जा रहा है गाउं को और गाउं में जो कस्वें हैं उनको भी हम सुंदरी करण कर रहे हैं जैसे कि आपने का कि हमारी सरकार गाउं की विकास पर ध्यान दे रही है अगर गाउं की विकास की बात कर तो जो किसानों की दुर्दसा है वो किसी से छुपी नहीं है कि क्या है किसानों की दुर्दसा आज कोई पैदा नहीं हुई है यह पुरानी दुर्दसा थी उसको हम लोग जहल रहे हैं और हम लोग उसके उसके निदान में लगे हुए हैं जैसे पीछले वर्सों जो सुखा प उन्हें उसकी भरपाई करने के लिए कई करोर रुपया खर्च किया किसानों का कर्ज माफ किया किसानों की हालत पहले से बहुत किसान दुर दिन में जी रहा था अब तो किसानों की हालत बहुत अच्छी है हमने गयों खरीद अच्छी की दान की खरीद की हमने और आगे की भी तो किसान को खाद दी जा रही है वह अधर्डे जो पर देश सिर्ठ पी कारण method उब बढ़ा कर दे रहे हैं और परेशों इसलिए यह जो बो इसलिए किसान अपर पर रहा कि हुम लोग गाउंग में जो सिच्चा पर भी धते ज разв बन नुजब रहे हैं इसकूल तो है बहुत सारे लें उसमें बच्चे जो हैं वह जमीर बैटके पढाई करते हैं उसमें यह सिच्चक नहीं है और जू तो सिक्षक भरती हुए थे और उनकी कोई क्वालिफिकिशन नहीं थी कोई उनकी सूझ भूज नहीं थी किसी उन्होंने नेट को या किसी उसकों इंट्रिव्यू को पास नहीं किया था उनका उनका जो सुप्रीम कोट से आदेश आया उस पर हम लोंने जब अमल किया और उस जो हम लोंने कारभाई सुरू की तो सिक्षकों की कमी लग रही है अब हमारी सरकार इस तरफ विसेज ध्यաन देकर सिक्षकों की भरती करने जा रही है और इस कमी को हम पूरा कर लेंगे जो रही सफाई की बात या विद्यालेओं की जो भी और समस्याएं हैं मौंड़ी वाल है या सोचाले है उस पर हम लोगा विशेश ध्यान है और हम सब लोग जितने भी विदायक हैं अपने अपने छेतरों में जाकर इन विद्यालियों को सुत्री करण कर रहे हैं, सौचाले बनवा रहे हैं, उसके लिए फंड ले जा रहे हैं, सरकार के पास बहुत ही पैसा है और सरकार उसमें लगा रही है, एक साल में तो सब काम पूरा नहीं होगा, लिकिन हमारा परयास य जाले को नेट से और सारी सुविदाओं से जोड़ एक साल के अंदर 18 तक काम पूरा हो जाएगा और अगर जहां तक अस्पतालों की बात करें गाव में जो चिकिस्थक हैं जो अस्पताल है उसमें चिकिस्थक नहीं इसका कारण जो चिकिस्थक देखिए MBBS MD डाक्टरों की कमी है पूरे देश में और चिकिस्थक कुछ दिन तक सरकारी चिकिस्थाले में काम करते हैं उसके बाद वो चले जाते हैं अपना प्राइवेट करते हैं काम जब उनको प्रैक्टिस करनी होती है तो अब प्राइवेट ही जाके करते हैं और जब ट्रेनिंग करनी होती तो हमारे सरकारी अस्पतालों में करते हैं उस बेवस्ता को भी हम रोक रहे हैं कि जो ये बेवस्ता चली आ रही थी इसको हमने बाउंड कर दिया है कि कोई भी चि ऐने जा रहे हैं तो गाओं में भी जोपांलों की सिटी सिप प्रैक्टिस के अच्छी एगंगे तो गाओं में अभी वी कोई रोजगार नहीं है और सरकार बने के टाइम पर इब भी जब सरकार ने वादाद कहाता कि हर युओां को रोजगार दिया जाएगा सबको नौकर और लोगों की भरती सुरू हो रही है अभी हमारा इस पर काम चालू है सरकार इस पर सोच रही है और सिपाई भरती दरोगा भरती और टीचर भरती तमाम भरतियां निकल ले जा रहे हैं और कोई भी नौजवान भी रोजगार नहीं रहेगा अगर वो अगर कोई अपना भी र एक पर हमारे बैंक लीड बैंक उनको उनको जिस तरह की उस्विदा चाहेंगी वहम देने जा रहे हैं आज और आपके इसाप से गाउ में ऐसे क्या क्या चीजह होनी चाहिए क्या क्या व्यवस्ता होनी चाहिए जो आप इंसान रहे सके अपने परिवार को भी खुसाल दिंगी दे सके गाउं में में चीज़े बिजली पानी और रस्ता शड़क इसपर हमारा बिसेश फोकस है और हमारी सरकार चाहती है कि गाउं में 24 गंटे बिजली रहे पानी की अच्छी वेवस्ता रहे और सडकों का अच्छा जाल विश जाए जिससे गाउं एक अच्छा दिक्षा पराप्त कर सके बहुत बहुत धन्यवाद विदायक जी आपका तो ये तो थे देवरिया से बाच्पा विधायक कमलेश शुकल जी जिन्नों ने हमारे सवालों के जवाब बड़ी सुचबूच के साथ दिये हैं आगे हम आपको अन जन प्रतिनीदों से आपकात करवाते रहेंगे तब तक कि लिए शिल्पी को दीजे इजाज़त नमस्कार